स्वागत आपका फिर से में यूटुब चैनल पर आप देख रहे हैं इंडियन रिल्वेव फैन्स आर्मी जिसने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने क्या वो प्ली चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए जान देदेंगे इसके लिए क्या बात कर रहे हैं दोस्तों जैसे कि आप लोगणे मेरा थमने देख के समझे के हो गए कि आजम कि स्टापिक के उपर बात करने वाले हैं। उदेपूर डुंगरपूर रेल लाइन पर 31 अक्टूबर को शुरू होने वाली नई सवारी गाड़ी को लेकर एक दिन पहले रविवार को स्पीड ट्रायल होगी इसको लेकर रेलवे प्रशाशन ने आमजान से ट्रैक से दूर रहने की अपिल की थी क्योंकि इस ट्रैल में के संचारन तेजगती से होगा रेलवे प्रशाशन की अनुसार कोई व्यक्ति अंदिकरत रूप से रेलवे ट्रैक पर ना करे इसके लिए रेलवे फाटक अंडर पास या ओवर ब्रीज का प्रियोग करे ट्रैक के आसपास अपने पश्वों को भी लेकर ना जाए बता दे की 16 साल के लंबे इंतजार के बाद उदेपूर एमदबाद ट्रेन का सफर 31 अक्टूबर को चालू होगा इसकी शुरुआ असारवा से पीम नरेंदर मोदी सोंबार शाम सड़े छे बजे करेगे यानि कि आज इस लाइन पर तीन ट्रेने चलीगी इधर कामर्स इंडेश्ट्रीज ने रेल प्रवंदग को दिये सुझाब उदेपूर चेंबर ओफ कॉमर्स एंड इड़ स्टेज के परती निदियों ने अजमे रेल प्रवंदग राजीव धनकड को स्टेज के माल यातियात स्के सम्मदिद कई सुझाब दिये हैं इंडेश्ट्रीज ने उदेपूर वे आसपास के उधुगों को माल को लोड़िड अनलोड़िड तथा माल गाड़ी वे यात्री ट्रेनों की गती बढ़ाने आदी की मांग की है इंडेश्ट्रीड अध्यक्ष संचे सिंगर ने बताया कि अज में रेल प्रबंदग दुवारा हमें गती शक्ती टर्मिनल योजना अंतरगत मंडल दुवारा चुने गए पार्सल लेंड के बारे में जानकारी दी गई रेल प्रबंदग ने हमारी मांगो पर सकरात्मक रूक दिखते हुए जल्द पूरा करने का अश्वाशन दिया है दोस्तो ये थी आज नई ट्रेन के बारे में छोटी सी जानकारी दोस्तो आशा करते हैं कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए होगी दोस्तो अगर आप इस चैनले पे नहीं आए हो तो इस चैनले को लाइक सब्सक्राइब एंड शेर जूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ दोस्तों अपने भाई के जल्दी से वन के सब्सक्राइबर करवा दीजिए